बजरंग बली जी देंगे आशीर्वाद। 29 दिसंबर आखिरी मंगलवार के दिन कुंभ राशि जो जो मांगेंगे वो सब कुछ मिलेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की लगातार बदलती स्थिति आकाश मंडल में कई शुभ योग का निर्माण करती है, जिसका सभी बारह राशियों पर अच्छा और बुरा प्रभाव पड़ता है। यदि किसी व्यक्ति की राशि में शुभ योग ठीक स्थिति में बन रहे हैं तो इसकी वजह से जीवन के हर क्षेत्र में शुभ नतीजे मिलते हैं, परंतु इनकी विपरीत स्थिति जीवन पर नकारात्मक प्रभाव डालती है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशियों के बारे में बताने वाले हैं। 29 दिसंबर जो कि साल का आखिरी मंगलवार रहेगा, इस दिन कुंभ राशि के लोग जो जो मांगेंगे वो सब कुछ मिलने वाला है। बजरंगबली की कृपा से आपको हर एक कार्य में सफलता भी मिलने वाली है। आज आपको किस्मत का पूरा पूरा साथ मिलेगा। अधिक धन खर्च होने से आज आप परेशान रह सकते हैं। आपके अंदर आत्मविश्वास की आज कोई कमी नहीं होगी। आज आपके विचारों में व्यावहारिकता देखी जा सकती है। यदि आप काम करके थक गए हैं तो अवकाश लेकर छुट्टियों पर जाना समझदारी होगी। अगर ऐसा नहीं हो सकता तो अपने काम में नए विचारों को अहमियत दे। आज आप जितनी अधिक मेहनत करेंगे उतना ही अधिक सफल होंगे। आज मित्रों के साथ महत्वपूर्ण समय भी बिता सकते हैं। आज आप किसी गरीब जरूरतमंद की मदद भी कर सकते हैं। बेरोजगार लोगों को आज रोजगार मिलने की उम्मीद है। आज आप अपने विचारों और तर्कों से दूसरों को अपनी राय से सहमत करवा सकते हैं। बातचीत करते वक्त आज सावधानी जरूरी होगी। आज यात्रा करते हुए सावधानी बरते। आज आपके सामाजिक और आर्थिक दायरे का विस्तार होगा। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और गणेश जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय गणेश जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपके फायदेमंद बातों के बारे में। पैसों से संबंधित मामलों पर आज विचार करना होगा और आमदनी साथ ही खर्च भी बहुत बारीकी से जांच करनी होगी। किसी भी प्रकार के फैसले लेने के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा है। आज आप अपने जीवन साथी की सलाह पर कहीं निवेश का मन बना सकते हैं। शाम का समय मित्रों के साथ बीत सकता है। आज जमीन जायदाद के कामों से दूरी रहे तो अच्छा है, इससे नुकसान का योग बन रहा है। आज आप किसी कार्यक्रम में भाग ले सकते हैं और पुराने मित्रों से आज आपकी मुलाकात भी हो सकती है। आज आपका स्वभाव इमोशनल होगा। आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा सिद्ध हो सकता है। आज आप में उत्साह की कोई कमी नहीं होगी। आज आप सोच समझकर जिस भी दिशा में कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी, लेकिन अपने मन को एकाग्र रखना होगा। कोई आपका ध्यान भी भटका सकता है। दोस्तों, अगर हम ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो आज आप सामाजिक कार्यक्रमों में भी भाग ले सकते हैं। आज भूल से भी किसी की आलोचना ना करें। आज कोई पुरानी बीमारी फिर से उभर कर आ सकती है। आज आप ज्यादा भावुक रहने से कोई बड़ी भूल कर सकते हैं।
आज देखे गए सपने बहुत ही रचनात्मक और कारगर सिद्ध हो सकते हैं। आज लोगों से मिलने से आपको अपनेपन का एहसास होगा। लोग आज आपसे सहानुभूति का भाव रखेंगे। आज किसी व्यक्ति के व्यवहार पर आपको अफसोस हो सकता है, लेकिन आप अपने तरीके से बात करेंगे तो उसे सुधार के लिए मजबूर कर सकते हैं। अगर हम धन राशिफल की बात करें तो व्यापार में बिक्री या खरीदारी के लिए आज का दिन अच्छा है। बिजनेस कंपटीशन या राजनीतिक विपक्षी से बचे, क्योंकि आपके लिए यह हानिकारक हो सकता है। आज अटके हुए कामों को पूरा करने का प्रयास करें, सफलता मिल सकती है। अपने करियर में सफलता पाने के लिए अपने तर्क और नैतिकता को सही मात्रा में प्रयोग करें। अपने बिजनेस के लिए आप सर्वोत्तम प्रयास कर रहे हैं और इसके लिए अपने नई ग्राहक नीतियां भी विकसित की है। अत्यधिक महत्वाकांक्षी कार्यक्रमों से बचें, क्योंकि इसके लिए आपके अधिक समय और धन की आवश्यकता है। अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो कार्यक्षेत्र में आज आपको कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। इसके लिए आपको अपना ध्यान अपने काम पर केंद्रित रखना होगा। अपनी जिंदा दिली से आप अपनी सभी परेशानियों को आसानी से हल कर लेंगे। दोस्तों, अगर हम लव राशिफल की बात करें तो नया वातावरण आपको नए दोस्तों से मिलवाएगा और हो सकता है कि जीवन में किसी खास का आगमन भी हो जाए। इसका आप सदियों से इंतजार कर रहे थे। विवाह की शहनाई भी बज सकती है। दिमाग में पक रहे रोमांटिक विचारों की वजह से आप उत्तेजित महसूस करेंगे। आज के दिन आपको अपने चाहने वालों के साथ बातचीत करने और उनके स्नेह को पाने का मौका मिलेगा। इससे आपकी सारी चिंताएं, परेशानियां और कार्यभार कम हो सकता है। आज आप अपने कुल रवैये और प्यार भरी बातों से अपने दिलवर को प्रभावित करने में सफल रहेंगे। बस उनकी तारीफ करना ना भूले। दोस्तों, स्वास्थ्य राशिफल की अगर बात करें तो आप सिरदर्द से परेशान रह सकते हैं, इसलिए आराम से कार्य करें। छोटी परेशानियां आपको परेशान नहीं कर सकती, क्योंकि ये आप पर ही है कि आप कैसे खुद पर काबू रखें। तनाव कम करने के लिए योग करें। अगर सिरदर्द बन रहा है तो डॉक्टर से सलाह लें। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं स्वास्थ्य के इन उपायों से सभी समस्याएं दूर होकर धन, धान्य और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। स्वस्तिक संस्कृत के दो शब्द सु एवं अस्थि से मिलकर बना है। सनातन धर्म में इसे परब्रह्म की संज्ञा दी गई है। स्वस्तिक को लक्ष्मी तथा गणपति का प्रतीक भी माना जाता है। स्वस्तिक का अर्थ है शुभ हो, कल्याण हो। स्वस्तिक के उपायों से भी सभी समस्या दूर होकर धन धान्य, सौभाग्य तथा अखंड लक्ष्मी जी की प्राप्ति होती है। स्वस्तिक के कुछ प्रयोग उल्टे स्वस्तिक के भी होते हैं। तो आइए जानते हैं उल्टे स्वस्तिक के ऐसे ही कुछ जरूरी अचूक उपायों के बारे में। पहला है इष्ट देव की प्रतिमा।
घर के पूजा घर या मंदिर में सबसे पहले स्वस्तिक बनाएं और उस पर इष्ट देव को विराजमान कर पूजा करनी चाहिए। इससे इष्ट देव प्रसन्न होकर मनचाहा वरदान देते हैं। अगला है व्यापार में बढ़ोतरी के लिए। व्यापार में बढ़ोतरी के लिए गुरुवार के दिन घर के ईशान कोण में दीवार को गंगा जल से धोकर वहां हल्दी का स्वस्तिक बनाएं। इस स्वस्तिक की विधिवत पूजा कर गुड़ का भोग लगाएं। ऐसा लगातार सात गुरुवार करने से व्यापार में फायदा होगा, घर में सुख शांति रहेगी और क्लेश भी समाप्त हो जाएगा। अगला है मनोकामना के लिए। घर के पूजा स्थल या मंदिर में जहां भी स्वस्तिक बनाएं उस पर पांच अनाज रखकर दीपक जलाने से मनोकामना पूरी होती है। अगला है सुख समृद्धि के लिए। घर के बाहर रंगोली के साथ कुमकुम, सिंदूर या रंगोली से स्वस्तिक बनाएं। इसे देवी देवता प्रसन्न होकर घर में प्रवेश करते हैं और घर में रहने वालों को आशीर्वाद देते हैं। अगला है नौकरी के लिए। जो इच्छा लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है तो अपने पास ही के किसी मंदिर में कुमकुम से उल्टा स्वस्तिक बनाएं और जो भी मनोकामना है वो वहां पर जरूर बोले। जल्द ही आपकी इच्छा पूरी होगी। मनोकामना पूर्ण होने के बाद उसी स्थान पर जाकर सीधा स्वस्तिक बना दे। अगला है बुरे सपनों के लिए। किसी को भी रात में सोते समय बुरे सपने आते हैं तो सोने से पहले अपनी तर्जनी उंगली से लाल स्वस्तिक का चिन्ह बनाकर सोए। अगर आप इस उपाय को करके सोएंगे तो आपको बुरे सपने से निजात मिल जाएगी। आखिरी है दुष्प्रभाव कम करने के लिए। घर, व्यापार और नौकरी पर बुरी नजर का प्रभाव बहुत जल्द पड़ता है। ऐसे में काला स्वस्तिक व्यक्ति को हर बुरी नजर से बचाता है। घर के बाहर मुख्य द्वार पर कोयले से स्वस्तिक का चिन्ह बनाया जाता है। मुख्य द्वार की दीवार पर काले स्वस्तिक के चिन्ह को बनाने से आपके घर किसी भी व्यक्ति की बुरी नजर का असर नहीं होगा। तो दोस्तों यह थे स्वस्तिक के कुछ उपाय जिससे आपको धन धान्य सौभाग्य की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।